Hi, the word of the day is latent. Latent एक स्ट्रेंज वर्ड है। इसका मतलब होता है जो चीज है भी और नहीं भी। It means hidden. अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो आपने एक वर्ड जरूर सुना होगा, that is latent heat. ये दो वर्ड रहते हैं, Latent heat एंड द एक और जो चीज रहती है अगर आप मेडिकल से हो वो है Latent ILLNESS या Latent इन्फेक्शन। ये दोनों जगह यूज होता है। बट ये Latent होता क्या है? Latent का मतलब होता है जो चीज हिडन है, जो पोटेंशियली एग्जिस्ट तो करती बट आज उसे पहचाना नहीं जा सकता, उसे रिकॉग्नाइज नहीं किया जा सकता। अगर हम Latent heat के ही अगर एग्जाम्पल लेंगे तो Latent heat क्या होती है? जैसे हमें पता है 100 डिग्री पे पानी भी रहता है और 100 डिग्री पे स्टीम भी रहती है। अब जो पानी को स्टीम में कन्वर्ट करने के लिए जो हीट यूज होती है ना, वो Latent heat होती है। क्यों? क्योंकि हम हीट को कैसे पता कर सकते हैं? टेम्परेचर डिफरेंस के थ्रू। बट यहाँ पे तो टेम्परेचर में चेंज आया ही नहीं, तो हम उसे पहचान नहीं पा रहे। हीट है तो सही बट वो पोटेंशियली एग्जिस्ट कर भी रही बट उसे रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहे। दैट्स वाई हमने वहां पे आगे लगा दिया Latent heat तो है बट पता नहीं चल रहा ना, Latent heat. सिमिलरली अगर आपने देखा हो बड़े लोगों का जो ग्रुप रहता है, अगर उसमें कोई छोटा बच्चा आ गया, मीन्स अगर हम 24 या 25 साल का देखें, अगर उनके साथ 19 साल का एक लड़का है, तो कभी कभार वो उसकी तारीफ करते हुए एक चीज यूज करते हैं, यार इसमें बहुत ज्यादा टैलेंट है बट ये दिखा नहीं रहा है, अभी छुपा हुआ है। मीन्स उसमें Latent talent है, टैलेंट तो है बट आज छुपा हुआ है, किसी को पता नहीं है, Latent talent है। सिमिलरली जैसे हमारे जो गुरु थे पुराने टाइम पे, वो अपने शिष्य से, डिसाइपल से अलग-अलग काम कराते थे और उनका कभी कोई सेंस एकदम पता नहीं चलता था। अगर जैसे चंद्रगुप्त मौर्य एक सीरियल आता था, अगर आपने नोटिस किया हो, वहां पे चाणक्य ने चंद्रगुप्त को पेड़ से गिरते हुए पत्ते पकड़ने के लिए कहा। अब अगर एक स्टूडेंट अगर गुरुकुल में गया है और एक छोटा सा बच्चा क्या समझेगा, वो बोलेगा कि मैं यहाँ पढ़ने आया हूँ कि पत्ते पकड़ने आया हूँ, ये तो मैं गाँव में भी कर सकता था। बट उसके पीछे हो सकता है उनका कुछ विजन हो, कोई लर्निंग है जो छुपी हुई है जिसे पता नहीं लगाया जा सकता। तो लर्निंग तो है बट सबकॉन्शियस है, दैट इज Latent लर्निंग। अगर मेडिकल की फील्ड में बात करें तो सिमिलरली जैसे एक इलनेस है बट आज उसे पता नहीं लगाया जा सकता, वो है Latent ILLNESS. या सिमिलरली कोई इन्फेक्शन है, वो पता नहीं चल रहा है बट हे that is latent infection. I hope आपको ये क्लियर होगा। जो भी चीज पोटेंशियली एग्जिस्ट करती है बट आज एक्टिव नहीं है, उसे रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, वो हिडन है, दैट इज वो latent. I hope it's clear. Thank you very much. Love and respect.